Hi, I'm Muniza Riaz. Welcome to GlitzVision_USA Exclusive. तो बात करेंगे Radd की। पिछली एपिसोड्स में हमने देखा कि किस तरह ज़ैन जो है वो सुसाइड करने की कोशिश करता है, पर थैंकफुली पुलिस आ जाती है, उनको बचा लेती है और इस बात का इल्ज़ाम सालार पे लगता है। पुलिस उनको पूछने जाती है क्योंकि ज़ैन लास्ट टाइम सालार और ईमान के साथ मिला था, इस वजह से ज़ैन नहीं मिल रहा होता तो ये समझा जाता है कि ये सालार और ईमान ने कुछ किया है, सालार ने कुछ किया है और उनको पूछ की जाती है, लेकिन ऐसा कुछ होता नहीं, वो खुद ही सुसाइड करने की कोशिश करता है। और जामिन जो हैं, जो उनके फादर हैं सालार के, वो ज़ैन से मिलते हैं क्योंकि उन्हें ईमान और सालार को अलग करना है। क्यों उनको ऐसा लगता है कि वो अलग कर लेंगे तो सालार के ऊपर वो जो कंट्रोल था उनका वो दोबारा आ जाएगा, क्योंकि वो ईमान के आने से बहुत स्ट्रांगली इन्वॉल्व हो रहा है, बहुत ज़्यादा उसमें चेंज आ गया, वो चीज़ उन्हें बर्दाश्त नहीं हो रही है। ये जमील भी एक तरफ ज़ैन को वर्गलाने लगता है क्योंकि उसे पता है कि वो ऑलरेडी ईमान से चोट खाया हुआ है और इसी रीज़न की वजह से जो है ना वो ईमान के पीछे है। तो अब ईमान को अगर हासिल करना है या ईमान को, क्योंकि पहले भी जमील ने ईमान का बदला लेने के लिए ही ज़ैन की माँ को यूज़ किया था और अब वो ज़ैन को यूज़ करते हैं ताकि उनको यूज़ करके वो सवेरा के साथ जो केस है वो लड़ सकें और जीत सकें और इन इनकी फैमिली को और प्रॉब्लम्स में डाल सकें। तो ये सारा कुछ होता है। सालार और ईमान की कन्वर्सेशन देखी थी जहां सालार को लगता है कि ईमान जो है वो ज़ैन के साथ चली जाएगी, क्योंकि वो जब उससे मिलने जाती है तो ज़ैन ज़ैन से ईमान सिर्फ इसीलिए मिलती है ताकि वो बातें वो क्लियर कर दे, वो जो उसके डाउट्स हैं वो क्लियर हो जाएं और वो ऐसा कहीं नहीं चाहती है कि वो उसके साथ चली जाए और सालार को छोड़ दे। ऐसा होता तो वो सालार से शादी करती ही नहीं। उसने जब सालार से शादी करने का फैसला किया तो पूरे मन के साथ किया था, पूरी सोच समझ के साथ किया था, ना कि उसे यूज करके आगे किसी और के साथ बढ़ जाने के लिए। और ईमान बहुत अच्छा कहती है, कहती है कि मैं कोई रैक पे रखी हुई चीज नहीं हूं कि कोई भी मुझे ले जाए। आ, वो सालार का जो आ, मतलब जिस तरह से वो सालार को भरोसा देती है कि मैं तुम्हें कहीं नहीं छोड़कर जाऊंगी और ना जा सकती हूँ। सालार का प्यार बहुत प्योर है ईमान के लिए, ये हम जानते हैं, और उसके दिल में कोई ना खोट है ना कुछ है। वो उसको चाहता है कि, और अगर उसकी खुशी ज़ैन के साथ है तो वो उसके लिए भी तैयार है, मगर ऑब्वियस रीज़न है, कोई चीज़ उसके पास आई है, उसका प्यार है, तो वो उसे खोना भी नहीं चाहता है। ईमान एक अच्छी लड़की है जैसे मैंने बोला, और उसने उससे शादी किसी किसी सेल्फिश रीज़न से नहीं की है। वो कहती है कि वो सालार जैसे इंसान को बिल्कुल नहीं छोड़ेगी। एंड क्योंकि वो बहुत ज़िंदगी में गुजरा है तो उसका फेयर होना, तो उसका डरना बहुत जायज़ है। और वो उनकी जो कन्वर्सेशन होती है उसमें वो कहता भी है कि मैं एक बादशाह की तरह फील करता हूँ जब ईमान उनकी ज़िंदगी में है, और वो वादा भी लेते हैं उससे और ईमान हंसती भी है। तो ऐसे बहुत क्यूट सा मोमेंट था उनका। सवेरा के जो केस किया से हमने देखा कि किस तरह जोया पे भी असर हो रहा है, उसकी और मोहसिन की ज़िंदगी पे भी असर हो रहा है, क्योंकि जमील किसी की सुनने में नहीं है और वो अपने भाई के अगेंस्ट भी ऐसे नहीं जा पा रहा है। तो ये ये हमें देखने को मिला। और सबसे अच्छी बात है कि सालार ने अपनी कंपनी के जो है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर खरीद लिए हैं और जिसकी वजह से जामिन वहाँ कम पड़ गए हैं उनके फादर, और उनके फादर से ही उनकी लड़ाई चल रही है क्योंकि वो अपने बेटे को अपने कंट्रोल में रखना चाहते हैं, उन्हें सारी पावर चाहिए, सारा पैसा चाहिए। और अब अब सालार इस तरह से कर रहा है तो वो उनसे बर्दाश्त नहीं हो रहा है। वो वो उन उसके इवेंट में भी वो ब्लास्ट करवा देते हैं, मतलब इस हद तक वो जा रहे हैं कि उसे कुछ हो भी जाए तो उन्हें परवाह नहीं है। मतलब इतना कुछ उनके दिमाग में चल रहा है, इतनी लालच है, इतना कंट्रोल, इतने पावर के अपने ही बेटे बच्चों के या अपने ही बेटे के अगेंस्ट जाने में भी उन्हें कुछ प्रॉब्लम नहीं है। अपने ही बच्चों से बहुत रूडली भी बात करते हैं और चाहते कि जिसे जाना है यहाँ से चला जाए, इस तरह का, और वो क्योंकि उन्हें पावर चाहिए। दूसरी तरफ ईमान के लिए और सालार के बीच में भी जो चल रहा है, क्योंकि एक ज़ैन के आ जाने से जो इमारत हिल गई है, जो चीज़ें चल रही हैं, इजी नहीं होता है। तो वो वो चीज़ को लेके भी जो सालार का डर है, ईमान बस हर पल उसे यही यकीन दिला रही है कि वो उसके साथ ही है, वो मिल के करेंगे जो भी है। तो इस तरह का हम, हमको दिखा। ज़ैन की बड़ी ही चीप डिमांड वो ईमान के सामने रखता है जब वो कहती है कि सवेरा के केस को वो छोड़ दे या वो, तो वो कहता है कि फिर तुम मुझसे रोज मिलने आना। मतलब वो इतना ज्यादा सिक माइंड कैसे हो सकता है? तुमने किसी को प्यार किया, अगर वो तुम्हारी नहीं भी हुई है पर उसकी इज्जत तो करनी ही चाहिए, और जो कि वो नहीं कर रहा है, वो इस हद तक गिर गया, इतनी गंदी उसने बात उस अपने ही प्यार के सामने रखी और ब्लैकमेल किया उसको। ईमान को लगता है कि ज़ैन ने ब्लास्ट कराया, जैसे मैंने बोला ना ब्लास्ट करवाया था उनके फादर ने, लेकिन ईमान को लगता है ज़ैन ने कराया। वो ज़ैन को क्वेश्चन करती है तो ज़ैन कहता है मैं मर्डरर नहीं हूँ। और फिर इसी तरह ज़ैन को एक केस मिलता है जो कि सालार के अगेंस्ट होता है और ये भी जामिन करवाते हैं, वो मतलब यूज कर रहे हैं उनको अपने ही बेटे को नुकसान पहुंचाने के लिए ज़ैन को यूज कर रहे हैं। और इसके लिए ही ईमान उनकी बानो आपा से मिलती हैं और चाहती हैं कि वो उसे रोके, और वहीं पर जो है बानो आपा जो है ना उस पर गुस्सा करती हैं ज़ैन पे, उसे थप्पड़ भी मारती है कि तुमने एक औरत की इज्जत नहीं कर रहे हो।
और फिर वो सच जो इतने टाइम से वो लोग छुपाए हुए थे, वो सच भी ज़ैन के सामने आ जाता है कि किस तरह ईमान की गलती नहीं है, उनकी मॉम की गलती थी। उन्होंने इतनी ज़्यादा अपनी नफरत में इन दोनों का रिश्ता ना जुड़े करके अगर उनको जमील की हेल्प भी लेनी पड़ी है, जमील ने उनको आके वरगलाया भी, तो वो उसकी बातों में आके इतना गलत चली गई कि उन्होंने पैसों की डिमांड की। तो ये सारा सच जैन के सामने आ जाता है। और जब ये कन्वर्सेशन ईमान और जैन की हो रही होती है, जब वो हॉस्पिटल आता है ईमान के पास, जहां वो ईमान उसे क्वेश्चन करती है, जहां वो कहता है कि मैं मर्डरर नहीं हूं, तो ईमान कहती है कि तुम्हें कभी नहीं मिलूंगी, आ, मैं बर्बाद हुई तो तुम्हें भी बर्बाद कर दूंगी। और ये सारी बातें सालार भी सुन लेता है और सालार कहता है और मैं बर्बाद नहीं होऊंगा। और वहीं आलम साहब भी उसे क्वेश्चन करते हैं, जैन को कहते हैं तुमको नहीं होना चाहिए था यहाँ पे, और डेफिनेटली तुम क्यों आए हो यहाँ, एक दो, दो लोगों की जिंदगी में तुम एक जो है कलिश डाल रहे हो, तो वो वाली बात होती है। और यहाँ पे जब ये एक्सीडेंट होता है, ये जब ब्लास्ट होता है, इस टाइम पे जब ये ब्लास्ट होता है तो सालार इनाया की बात करता है, उसे इनाया की फिक्र होती है कि इनाया को कुछ ना हो। और हमने ये भी देखा कि किस तरह जो जमील की मॉम है वो काफ़ी सुधर गई हैं, उनको आलम साहब की बातों से बहुत ज़्यादा असर हुआ है, उन्हें ये एहसास हुआ है कि हाँ वो अपनी बहुओं के साथ सही नहीं है और वो दोनों के घर से जाने से उनके घर की रौनक चली गई है, उनकी पोती पोता जाने से वो तो इस सब चीज़ें होती हैं क्योंकि रिश्तों से ही है। आपका बेटा गलत है तो आप उसको करेक्ट करें, उसे आप पैसे के पीछे भागेंगे, पैसा चाहिए ज़रूरत है, लेकिन रिश्तों का होना भी ज़रूरी है। अगर रिश्ते ही नहीं होंगे तो ये पैसे कब तक आपको खुशी दे देंगे, ये खुशी नहीं देंगे आपको। तो वो उनको थोड़ा कुछ समझ आने लगा है। ये जो फैमिली में सब चल रहा है पैसे को लेके, कंपनी को लेके, शेयर्स को लेके, तो कामरान को भी लगता है कि उसने इतना काम किया और आज सालार आके सब कुछ उससे नहीं छीन सकता है। जहाँ पे सालार, क्योंकि सालार की वैसी नीयत नहीं है, सालार जो भी आ, कर रहा है अपनी ही फैमिली के लिए कर रहा है, क्योंकि उसे कहीं ना कहीं ये समझ में आ गया कि उसके फादर जो है ना वो हर किसी पे कंट्रोल करना चाह रहे हैं और उनको उनके हिसाब से जीने नहीं दे रहे, जहां उन्हें उनके हिसाब से जीने मिलना चाहिए। और इसीलिए वो कामरान के नाम कंपनी कर देता है ताकि उसे ये जो डर है कि सालार उससे कुछ छीन लेगा वो नहीं हो, क्योंकि उन लोगों ने ये सारी जिंदगी सालार के साथ किया कि आज उन्हें ये डर है कि सालार भी वैसा ही उनके साथ करेगा, लेकिन सालार वैसा करना नहीं चाहता है। बट हाँ, जहां गलत है वहां वो स्ट्रांगली खड़ा होके अपनी लड़ाई लड़ना चाहता है और वो लड़ भी रहा है। तो उनके फादर उनके अगेंस्ट हैं, पर वो सही के साथ खड़ा हुआ है। जब सवेरा अपनी सास की तरबियत पर सवाल करती है तो वो भी बताती हैं कि हमेशा माँ को ही क्यों कहा जाता है, बाप का भी तो होता है ना, और बाप के जैसा क्यों नहीं हो सकता, मेरा दूसरा बेटा भी है, वो तो मैं, मैं, मैं ऐसा नहीं है जैसा जमील है। और फिर वो ही बताती हैं कि कैसे उनके साथ भी ऐसा हुआ है, मारते थे उनके हस्बैंड उनको, और वही चीज़ जमील ने सीखी और जो वो सवेरा पे कर रहा था, पर शायद वो उतनी वो नहीं थी सवेरा जैसी कि अपनी लड़ाई लड़ लेती, अपने लिए लड़ लेती, और इसीलिए अब उन्हें एहसास हो रहा है और वो सवेरा को वादा भी करती हैं कि मैं तुम्हारा ही साथ दूंगी। तो ये एक पॉजिटिव देखने को मिला है कि जो हमेशा सवेरा के लिए के पीछे लगी रहती थी, जो उसके ऊपर कड़वाहट निकालती थी, अपनी दोनों बहुओं पे अपनी कड़वाहट निकालती थी और अपने एक गलत बेटे के आगे सबको झुकने पे मजबूर कर देती थी, आज फाइनली उन्होंने रियलाइज हो गया है कि उनका बेटा गलत है और उन्हें गलत के साथ नहीं होना, अगर वो उनके साथ होंगी तो वो सब रिश्तों को खो देंगी। तो ये एक पॉजिटिव चीज हुई है। और जहां तक सालार और ईमान के रिश्ते की बात है तो ईमान हर तरह से जो है स्ट्रांगली एहसास दिला रही है सालार को कि वो उसे कहीं नहीं छोड़ के जाएगी, वो उसके साथ है, वो मिल के उसके साथ हमेशा जो करना है हम मिल के करेंगे वाली बात करती है। और उसको इनाया के बारे में जानने का भी होता है कि इनाया है कौन, और जो किसी को भी नहीं पता है कि इनाया कौन है, पर आ, हमें अगली एपिसोड में देखने ज़रूर मिलेगा और जिसमें मैं अलग ही वीडियो बनाऊंगी। पर ये जो चार एपिसोड जो मैंने मिस कर दी थी, मैंने सोचा इस पे एक अपडेट सभी दे दूं और एक अपनी बात भी कर लूं कि मैं बहुत खुश हूं जो चेंज उनकी सास में आया है सवेरा की। सवेरा जिस तरह से अपनी लड़ाई लड़ रही है जमील के गलत इल्ज़ाम लगाने के बाद भी, गलत जो ज़ैन के साथ मिलके वो जिस तरह का नोटिस सवेरा को भेजता है कि उसने इतना पैसा लिया है, जेवर लिया है और वो वापस करे, यानी इस तरह की सारी चीज़, तो वो बहुत स्ट्रांगली उसको कर रही है। वो जाती है, वो रसीदें निकलवाती है, सब तरफ जो इस तरह से अपने लिए कलेक्ट कर सकती है, जो जो प्रूफ हैं वो कलेक्ट कर रही है और अपनी फाइट लड़ रही है। और अपनी सास को भी उस जिस तरह से वो बात करती है तो वो चीज़ देखने में अच्छी है। ईमान और सालार के बीच जो चीज़ चल रही है उसमें ईमान जिस तरह से कोशिश कर रही है और सालार कहीं ना कहीं उसे ही दूर रखना चाहता है इन सब चीज़ों से, क्योंकि वो नहीं चाहता है कि कोई नुकसान उसे पहुंचे। तो जब ये ब्लेस्ड भी होता है, जबकि ज़ैन उधर हेल्प कर रहा होता है, लेकिन वो ज़ामिन को क्वेश्चन करता है कि ये बात नहीं हुई थी हमारी, इन दोनों को अलग करना था, ना कि इन्हें मरवाना था या सालार को मारना था। मैं मर्डरर नहीं हूँ, यही बात उसने ईमान को भी बोली थी। तो काफ़ी अच्छा जा रहा है ड्रामा, आगे भी इंटरेस्टिंग है जिस पे हम अगली वीडियो में बात करेंगे। और अगर आपको मेरा ये छोटा सा अपडेट, छोटा सा रिव्यू अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करके रखें ताकि नेक्स्ट टाइम जब हम वीडियो अपलोड करें तो आपको नोटिफिकेशन आ जाए। और देखते रहें Radd on ARY Digital every Wednesday and Thursday. Take care, bye bye.